मातनलाओ जी खुराना नहीं रहीं लेकिन पार्टी को किवल दिल्ली में है नहीं बलकि देश में भी उचाई देने में उनका योगदान है क्योंकि जब पार्टी अपनी प्राइमरी स्टेज में थी तो इस अब सारे लोगों का पार्टी को मजबीर करने में बहुत बड़ा योगनाम रहा ह। तो दिल्ली का जहां तक प्रशन है भले ही वो प्रतिपक्ष के नेता ही क्यों नहीं रहे हो। पार्टी भले ही सब्तामिन है रही हूँ लेकिन दिल्ली की जंता का एक भरोसा और विश्वास मदनलाल जी खुराना के परतीश रहा है और यहां तक की उन्हें दिल्ली का शेर कहकर लोग दुगार देते हैं लेकिन जो इस धर्ती पर आया है सभी को जाना है वो हमरे बीच न मदनलाल खुराना जी का जो आकस्मिक निधन हुआ है इस पर सब लोग शोकाकुल है खासकर दिल्ली के लोग मदनलाल जी दिल्ली के पूर मुख्यमंत्री रह चुके हैं राजस्तान के गवर्नर रह चुके हैं और दिल्ली के लोग उनको बहुत प्यार करते थे सो हम सब लो खुराना जी एक बहुत ही पॉपिलर लीडर थे दिल्ली में और खे दिये है और बुरा लगता कि बीमार बहुत दिन तक रहे लेकिन उनके जाने से दिल्ली ने अपना एक बहुत अच्छा लीडर खोया है दिल्ली के लोगों की और विशेशकर गरीब लोगों की या भागे लोगों की जो विपन है वंचित है वैं समस्तों की उनकी आवाज बहुत कमजोर हो गई जी के मदलनाल खुराना जी वास्ताओं में दिल्ली के शेर थे बहुत समय से असवस्त चल रहे थे मेरा और उनका सम्मंद पिछले 40 सालों से रहा खुराना जी दिल्ली के विधान सभा के पहले मुख्य मंत्री बने मेरे पिता चर्तिलाल जी गोयल उस समय पहले विधान सभा के अद्धश बने गी तो आप समझे खुराना जी के साथ ना केवल मेरे पिता जी ने काम किया मैंने उनके साथ बरसों तक काम किया